चलो।
मित्रों नमस्कार। आज हम बहुत चर्चित ऐसे कला कंपटीशन की प्रदर्शनी की अवार्ड्स की बात करेंगे। कानपुर से हम सभी जानते हैं देशभक्तों का एक बहुत पुराना नाता है। महान देशभक्त चंद्रशेखर आजाद जी की ये जन्मभूमि कर्मभूमि रही है और उन्हीं के चलते आगे ऐसे हजारों देशभक्तों के वजह से हम उन्नीस में आजाद हुए। आने वाला जो साल है वो पचहत्तर साल आजादी का पूरा होने का साल है और पूरे दुनिया में एक भारत की अपनी ऐसी एक स्वतंत्रता की कहानी इस पचहत्तर साल में लिखी गई है। ये तो सब आगे आने वाला ही है। आज इसी क्षेत्र से यानी कानपुर से आचार्य नरेंद्र देव महिला कॉलेज से कला विभाग की जो प्राध्यापिका है डॉक्टर सारिका बाला, इन्होंने एक बहुत बड़ी कामयाबी हासिल की आयोजन के रूप में और इसी क्षेत्र के नहीं पूरे भारत देश में इसका प्रचार और प्रसार हुआ और बहुत ऐसे ताकतवर कलाकारों ने इसमें पार्टिसिपेट किया। एक व्यक्ति क्या कर सकती है, उनका जो संयोजन है इसकी ये खूबी है और इसके लिए उन्होंने जिन लोगों की उनको मदद मिली, ऐसे सुनील सक्सेना जी, इंदु शर्मा जी, अंजलि भारिया जी, हमारे ललित कला की काउंसिल की सदस्य रीटा कंबोज जी और उत्तमा दीक्षित जैसे उनको सहकारी मिले। इन्होंने जूरी का काम जो है बहुत बखूबी से देखा। अंतस नाम की प्रदर्शनी का नाम जैसा भी है, ये शुरुआत है, अंत नहीं है। कला का कभी अंत नहीं होता, कला का कोई अंत नहीं होता। आदमी जब तक जीवित है वो रेखाएं खींचती रहेगा, पत्थर को काटते रहेगा, चित्र बनते रहेंगे और मूर्ति आकार लेते रहेगी। कला सदियों के लिए है, कला सबके लिए है।
महिलाओं की सकुशलता तो हमने ट्राइबल आर्ट, जनजातियों की कला और आधुनिक कला शैली में भी बहुत सारे लोग हमने देखे हैं और हम जानते हैं कि देश विदेश में भी उन्होंने बहुत कुछ नाम कमाया। आज इस प्रदर्शनी के रूप में डॉक्टर सरिता बाला, इनका कार्य मैं श्रेष्ठ इसके लिए मानता हूं कि कोविड के चलते एक ऑनलाइन exhibition का आयोजन, उनको सवाल जवाब देना, उसका चयन करना, उसके लिए कमेटी गठित करना, इसके लिए उन्हें बहुत अच्छे सहयोग मिला। भरत भूषण जी जैसे लोग उनको मिले। हमारे गिरीश चंद्र जी जो उपाध्यक्ष है उत्तर प्रदेश Lalit Kala Akademi के, उनका आशीर्वाद प्राप्त रहा, उनका सहयोग मिला। ये सब जमा करना, इसके लिए मार्गदर्शक की जरूरत होती है और उन्हें जो मार्गदर्शन मिला है आप सभी लोगों से मिला। यहाँ मैं देख रहा हूं, मैं यहाँ काम देख रहा हूं, 166, 166 काम यहाँ इस प्रदर्शनी में मिले। एक अच्छे जूरी द्वारा उनका अवार्ड का सिलेक्शन हुआ। मैं जानता हूं, जैसे मैं महाराष्ट्र से आता हूं, वैसे ही यहाँ नासिक की हमारी कलाकार है जिनको प्रथम पुरस्कार मिला। खुशी की बात है, पुणे से कोई कलाकार जुड़े हैं, महाराष्ट्र के और कई पार्ट से कलाकार जुड़े हैं। दस हजार के, साढ़े सात हजार के, पांच हजार के अवार्ड्स रखे हैं और बाकी के भी पुरस्कार रखे हैं। ये बहुत प्रेरणादायी बात है कि लोगों को टाइम के साथ, तनाव के साथ, तनाव मुक्त करने की दिशा में एक विचारधन, और वो भी कला के जरिए, वो भी चित्र के जरिए सामने रखना, एक कलेक्टिव एफर्ट तैयार करना और देश की सेवा करना, संस्कृति की सेवा करना, ये बहुत बड़ा देश का विचारधन है। डॉक्टर सरिता जी, आप इसमें बहुत यशस्वी रहे। इतना सुंदर आयोजन मैं प्रदर्शनी देख रहा हूं। कभी मुझे भी ये लगा, मुझे भी ये लोग इस प्रदर्शनी में बुलाते तो मैंने भी जाना चाहिए था। इतना सुंदर आयोजन, इतना अच्छा रिस्पांस देश भर से मिलना, कश्मीर से लेके महाराष्ट्र तक मैंने ये लिस्ट देखी, नाम देखे। अवार्ड विनर को बहुत बहुत धन्यवाद। नागपुर, कानपुर, कानपुर एक ऐसा क्षेत्र है जहां से बहुत सारी प्रेरणादायी देश को सीख मिली है, बहुत बड़े बड़े नेता मिले हैं, अच्छे विचार मिले हैं और आज ये कला जगत के लिए एक पहल मिली है। अंतस्थ मैं और हम सब लोग इस अंतस्थ को बहुत बधाई देते हैं। राष्ट्रीय Lalit Kala Akademi इस तरह महिला द्वारा आयोजित किया गया कार्यक्रम का बहुत सम्मान करती है। समाज में उनकी आधी भागीदारी है, कितने हम मानते हैं। चलो हम ऐसे समाज में महिला कलाकारों को बढ़ावा देने के लिए, कार्य करने के लिए हम उनके कार्य की सराहना करते हैं, उनको नमन करते हैं। ये कारवां आगे भी चले जाए और बहुत अच्छी प्रदर्शनियां मुझे भी देखने को मिली है। समाज इसे देखे, आनंद आएगा। मित्रों, सुभाष चंद्र बोस जी के नाम से राष्ट्रीय Lalit Kala Akademi के सभी केंद्र जयंती उत्सव मना रहे हैं और कलकत्ता में एक बहुत बड़ा ऐसा सुभाष चंद्र बोस के कार्य को, उस स्मृति को वंदन करते हुए कलकत्ता सेंटर में बहुत ही जल्दी हम लोग एक राष्ट्रीय कार्यशाला की आयोजन करने जा रहे हैं। देश इसको देखेगा, प्राउड महसूस करेगा कि आजादी के महानायक के लिए Lalit Kala Akademi क्या लेके आई है। तो आप सबके लिए इसी वक्त इतना ही। ये अंतर संस्था को, प्रदर्शन को मैं बहुत धन्यवाद देता हूँ। डॉक्टर सारिका बालाजी आठ दिन से इसे आ, सर आपने संबोधित करना चाहिए। मित्रों, मेरा काम ही है, हर दिन कोई ना कोई वेबिनार में मैं इनकरेज करता हूँ। परसों अहमदाबाद से, बड़ौदा से एक वेबिनार को इनकरेज करने का टाइम मिला। मुझे बहुत अच्छा लगता है कि मैं कलाकार हूँ और कला के साथ जुड़ते जा रहा हूँ, तो मेरा अपना एजुकेशन और मेरे जो थोड़े से विचार है समाज के सामने रखने का मुझे अवसर मिलता है। ये संधि मुझे अंतस प्रदर्शनी ने दे दिया। मैं डॉक्टर सारिका बालाजी का और मेरे मित्र गिरीश जी, इनका भी बहुत आभार मानता हूँ और इस प्रदर्शनी को बहुत शुभकामना देता हूँ। सभी अवार्ड विनर्स को मैं काफी बधाई देता हूँ। आओ आगे चले, देश आपका ही है। धन्यवाद।